हेलो गाइस, मैं Aditya Dayal, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dayal classes में। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है elimination method. और हाँ गाइस, अगर आपने मेरा सब्स्टिट्यूशन वाला मेथड अभी तक नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन पे दे दूंगा, ठीक है गाइस। और अगर चैनल पे नया आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और लाइक कर लो, क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। सो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, आज हम लोग सीखेंगे elimination method. क्या सीखेंगे गाइस? Elimination method. आखिरकार ये एलिमिनेशन का मतलब क्या होता है? यहां पे ये एलिमिनेशन का मतलब क्या होता है? अगर इन सिंपल वर्ड समझो तो एलिमिनेशन का मतलब होता है रिमूव करना। एलिमिनेशन का मतलब क्या होता है? रिमूव करना। अगर सिंपल इजी वर्ड में समझो तो क्या होता है? रिमूव करना। और हम लोग मैथ्स के टर्म में क्या रिमूव करेंगे? या तो एक्स वाले टर्म को रिमूव करेंगे या तो वाई वाले टर्म को रिमूव करेंगे। सर हम लोग कैसे रिमूव करेंगे, चलिए सीखते हैं। सो गाइज, मैं यहाँ पर, यहाँ पे मैं आपको ये दो क्वेश्चन बताऊंगा। ये दो क्वेश्चन मैंने एनसीईआरटी बुक से लिए हैं, जिससे आपको सारी कॉन्सेप्ट इसकी समझ में आ जाएगी, ठीक है गाइज। सो आते हैं, हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। क्या है हमारा first question? Three x plus four y is equal to ten and two x minus two y is equal to two. ठीक है गाइस, लिख लिया आप लोग ने। चलिए आइए लिखते हैं। क्या है मेरा पहला question guys? Three x plus four y is equal to ten. इसको मैंने मान लिया इक्वेशन नंबर वन, और ये क्या है? Two x minus two y is equal to two. इसको मैंने मान लिया गाइस इक्वेशन नंबर टू। कोई भी दिक्कत नहीं। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं गाइस कि हम लोग ये देखते हैं कि यहां पे क्या x और y का दोनों का जो टर्म है वो सेम है कि नहीं। मतलब सर मेरे को नहीं समझ में आया, थोड़ा अच्छे से समझाइए। देखो यहां पे x के सामने क्या है? टू, और यहां पे x के सामने क्या है? थ्री। साइन को ध्यान मत दो, सिर्फ न्यूमरिक वैल्यू देखो। क्या देखना है? न्यूमरिक वैल्यू सिर्फ देखो। यहां पे y के सामने क्या है? फोर, यहां पे y के सामने क्या है? टू। अब तुम दिमाग में सोचो, क्या मैं टू को थ्री में कन्वर्ट कर सकता हूं? नहीं, यहां पे मैं टू को थ्री में कन्वर्ट नहीं कर सकता हूं। अब मैं यहां देखो, क्या मैं टू को फोर में कन्वर्ट कर सकता हूं? हां, अगर मैं इक्वेशन टू को टू से मल्टीप्लाई करूं तो ये मेरा y वाला टर्म फोर आ जाएगा। ठीक है, y वाला मेरा फोर आ जाएगा। हम लोग करते क्या है, सिर्फ वेरिएबल के साथ वाला जो रहता है न्यूमरिक डिजिट उसको सेम करते हैं। क्या करते हैं? न्यूमरिक डिजिट को सिर्फ सेम करते हैं, साइन से कोई लेना देना नहीं है। फिलहाल क्या करते हैं, न्यूमरिक डिजिट को सेम करते हैं। ठीक है गाइस, जैसे यहां पे मैं टू को फोर में कन्वर्ट कर सकता हूं, सो मैं क्या लिखूंगा guys, multiplying Multiplying equation 2 by 2, so we get. अब क्या होगा गाइस, जब मैं इक्वेशन 2 को 2 से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा इक्वेशन कैसा बनेगा देख लो। ये पूरा इक्वेशन में क्या कर लेंगे हम लोग, 2 से मल्टीप्लाई, मतलब यहां भी 2 से मल्टीप्लाई और यहां से भी 2 से, मतलब पूरे इक्वेशन है 2 से मल्टीप्लाई। सो क्या होगा guys, 2 into two four x minus four y is equal to four. ये आ जाएगा मेरा इक्वेशन नंबर 3। ठीक है गाइस, कोई भी दिक्कत। अब आते हैं हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, इसके आगे वाला स्टेप देखना गाइस। फिर हम लोग क्या लिखते हैं, फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 3। फिर क्या लिखेंगे guys, from equation 1 and 3, from equation 1 and 3। ठीक है गाइस, क्या है मेरा पहला equation, three x plus four y is equal to ten, और दूसरा क्या था guys, four x minus four y is equal to four. Equation 1 और इक्वेशन 3 है। अब यहां पे देखो गाइस, y का मेरा टर्म 4 आ गया है न्यूमरिक डिजिट, और y का 4 आ गया है। ठीक है, यहां पे मैंने क्या किया, y के साथ वाला जो न्यूमरिक डिजिट था उसको सेम कर लिया, साइन को मैंने ध्यान नहीं दिया। अब यहां पे हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे गाइस समझना। यहां पे मैं आपको दो ट्रिक बताता हूं। ठीक है, यहां पे मैं आपको दो ट्रिक बताता हूं, देखना क्या है वो ट्रिक। ट्रिक देखना बस अपने आप समझ में आ जाएगा। ट्रिक क्या है, सबसे पहला ट्रिक क्या बोलता है समझना गाइस, कि जिसको भी हम लोग ने सेम किया है, जिसको मतलब टर्म को, ठीक है, जो टर्म को हम लोग सेव से, हम लोग ने सेम किया है उसमें हम लोग साइन का ध्यान नहीं देख रहे, विदाउट साइन, सिर्फ जिसको भी हम लोग ने सेम किया है, सेम में मतलब क्या बोले, न्यूमरिक डिजिट, सेम में क्या बोले, न्यूमरिक डिजिट। ठीक है guys, numeric digit without sign, sign को हम लोग ने सेम, सेम नहीं किया है, सिर्फ क्या किया है, न्यूमरिक डिजिट को सेम किया है। ठीक है, आप समझ में आया सेम का मतलब क्या हुआ, न्यूमरिक डिजिट विदाउट साइन, सिर्फ न्यूमरिक डिजिट को सेम किया है। सो, अगर दोनों का कोफिशिएंट दोनों का कोफिशिएंट अलग अलग है तो दोनों इक्वेशन को, तो दोनों इक्वेशन को, सो दोनों इक्वेशन को हम लोग ऐड कर देंगे। सो दोनों इक्वेशन को हम लोग ऐड कर देंगे। ठीक है गाइस, कोई भी दिक्कत? दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे हम लोग, सिंपली ऐड कर देंगे। कोफिशिएंट अलग अलग हो, मतलब कॉम्बिनेशन क्या हो, प्लस माइनस का या माइनस प्लस का, ऐसा अलग अलग। ठीक है, अब यहां पे देखो मैं क्या कोफिशिएंट बता रहा हूं, आपको समझ में आ जाएगा। Three x plus four y is equal to ten है और four x minus four y is equal to four है। अब यहां पे देखो क्या है, y के सामने वाला मेरा प्लस फोर है, y के सामने वाला मेरा माइनस फोर है। Y का कोफिशिएंट देखो, यहां पे मैंने y का जो न्यूमरिक डिजिट था उसको सेम कर दिया फोर फोर। अब y के कोफिशिएंट को देखो, यहां पे ये प्लस फोर है, यहां पे ये माइनस फोर है। सो अब मैं क्या करूंगा, एडिंग इक्वेशन वन एंड थ्री, ये दोनों इक्वेशन को हम लोग ऐड कर देंगे। सो क्या होगा गाइस देखना, three x plus four y is equal to ten, four x minus four y is equal to four. अब ये दोनों को ऐड कर देंगे, four x plus three x क्या हो जाएगा, seven x, four y minus four y zero is equal to fourteen, और एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा गाइस, फोर्टीन बाई सेवन। क्या आ जाएगा, फोर्टीन बाई सेवन। ये कट के क्या आया, टू। कोई दिक्कत? सो यहां से मेरा एक्स का वैल्यू क्या निकला, टू। गाइस अब हम लोग क्या करेंगे इसके बाद, putting equation four, putting equation four in equation one we get. So जो भी हम लोग का क्वेश्चन में जो इक्वेशन दिया था उसी में हम लोग पुट करते हैं जो भी वैल्यू निकलता है उसको। सो क्या था हम लोग का, three x plus four y is equal to ten, और एक्स क्या आया था, टू। जहां जहां एक्स है वहां पे क्या डाल देंगे, two plus four y is equal to ten, six plus four y is equal to ten, four y is equal to ten minus six, four y is equal to four, और y का वैल्यू क्या आएगा इस फोर बाई फोर आया आंसर मेरा वन। सो यहां से आपका x और y का वैल्यू निकल गया। So therefore x is equal to two and y is equal to one. कोई भी दिक्कत गाइस? सो यहां से मेरा x और y का वैल्यू निकल गया है। सो यहां पे हम लोग ने एक चीज क्या सीखा कि हम लोग हमेशा टर्म को सेम करते हैं, उसका जो न्यूमरिक डिजिट रहता है सिर्फ उसी को सेम करते हैं, उससे हम लोग साइन को सेम नहीं करते हैं, न्यूमरिक डिजिट को सिर्फ सेम करते हैं। उसके बाद जब न्यूमरिक डिजिट को सेम कर लिए, उसके बाद क्या देखते हैं कि उसके साथ वाला जो साइन है वो कैसा है, उसके साथ वाला जो साइन है वो आपका कैसा साइन दिया हुआ है। ठीक है गाइस, अगर आपका प्लस है अगर अलग अलग है, मतलब एक में प्लस एक में माइनस, सो दोनों इक्वेशन को हम लोग ऐड कर लेंगे। अब हम लोग दूसरा इक्वेशन, इक्वेशन सॉल्व करते हैं, दूसरा क्वेश्चन, जिससे हमारी और कंसेप्ट क्लियर हो जाएगी गाइस, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है हमारा second question guys, x by two plus two y by three is equal to minus one. देखना अपने आप सब कुछ समझ में आ जाएगा। क्या है, x by two plus two y by three is equal to minus one, और फिर क्या है, x minus y by three is equal to three. ठीक है गाइस, कोई भी दिक्कत? ये मेरा नया क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको मैंने इक्वेशन वन मान लिया, इसको मैंने इक्वेशन टू मान लिया। अब देखो गाइस इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले मैंने आपको पहले ही बताया था, डिनोमिनेटर में कुछ भी दिया हो उसको सबसे पहले एलसीएम ले लो। सो अब हम लोग क्या करेंगे, फ्रॉम इक्वेशन वन, इसको मैंने नीचे बुलाया, x by two plus two y by three is equal to minus one. So यहां पे मेरा एलसीएम आ गया six two three three x three two four y is equal to minus one. कोई भी दिक्कत? सो ये क्या आया, three x plus four y is equal to minus six. So ये हो गया मेरा इक्वेशन नंबर थ्री। ठीक है गाइस, कोई भी दिक्कत? अब देखो यहां पे क्या लिखेंगे, फ्रॉम इक्वेशन टू, इसको हम लोग नीचे बुलाएं, ठीक है। क्या है मेरा equation number two, x minus y by three is equal to three. क्या है, x minus y by three is equal to three. So यहां पे भी नीचे में जो भी रहे उसको सबसे पहले एलसीएम ले लेना है। क्या हो जाएगा, three x minus y is equal to three. ये क्या हो जाएगा, three x minus y is equal to nine. So ये हो जाएगा मेरा इक्वेशन नंबर फोर। सो ये रहा गाइस मेरा इक्वेशन नंबर थ्री और ये रहा मेरा इक्वेशन नंबर फोर। अब बनाते हैं इसको नेक्स्ट शीट में। चलिए गाइस, अब देखिए यहां पे मेरा इक्वेशन नंबर थ्री क्या आया था guys, three x plus four y is equal to minus six. क्या आया था, three x plus four y is equal to minus six, three x plus four y is equal to minus six. फिर क्या आया था, three x minus y is equal to nine. फिर क्या आया था, ये था मेरा इक्वेशन नंबर थ्री और ये था मेरा इक्वेशन नंबर फोर गाइस। अब देखो यहां पे गाइस क्या मैंने आपको सिखाया था कि यहां पे देखो, यहां पे x का जो टर्म है ये पहले से ही सेम है, यहां पे x का जो टर्म है वो पहले ही सेम है, साइन को मत देखो, देखो यहां पे थ्री है, यहां पे थ्री, ये पहले से ही सेम है। सो, अब आपको याद क्या रखना है, यहां पे आपको ट्रिक क्या याद रखना है गाइस, देखना। अब यहां पे आपको ट्रिक क्या याद रखना है गाइस, वो मैं यहां आपको लिख दे रहा हूं ट्रिक।
कि जब भी मेरा कोफिशिएंट सेम रहे, कोफिशिएंट सेम रहे तो हम लोग तो हम लोग दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। क्या कर देते हैं गाइस? सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। जब भी मेरा कोफिशिएंट सेम रहे तो हम लोग दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। अब यहां पे गाइस देखो, यहां पे मैं यहां पे क्या था गाइस देखो, three x plus four y is equal to minus six और क्या था three x minus y is equal to nine. ठीक है, यहां पे देखो मैंने x का जो न्यूमरिक डिजिट था उसको यहां पे मेरे को सेम नहीं करना पड़ा। क्यों? क्योंकि जब मैंने एलसीएम लिया तो मैंने देखा कि ये मेरा पहले से ही सेम है। ठीक है गाइस, सो अब मैं इसको क्यों सेम करूं? सो मेरा पहला स्टेप यहीं पे खत्म हो गया। अब मेरा दूसरा स्टेप क्या बोलता है गाइस कि जो भी मैंने यहां पे टर्म सेम किया है, जिसका भी मैंने न्यूमरिक डिजिट सेम किया है, जिस वेरिएबल का मैंने न्यूमरिक डिजिट सेम किया है, अब उसका साइन देखो, यहां पे साइन है प्लस, यहां पे साइन है प्लस। सो यहां पे देखो दोनों का साइन क्या है, प्लस, दोनों का साइन एक जैसा है। सो जब भी मेरा सो जब भी मेरा साइन जब भी मेरा साइन सेम रहे तो हम लोग दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। जब भी मेरा साइन सेम रहे, सेम बोलने का मतलब क्या हुआ गाइस, या तो प्लस प्लस रहे या तो माइनस माइनस रहे, तो हम लोग दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। यहां पे देखो हम लोग को न्यूमरिक डिजिट सेम नहीं करना पड़ा था, क्योंकि जब हम लोग ने एलसीएम लिया तो ऑटोमेटिक ही ऐसा आ गया। सो मेरा दूसरा स्टेप क्या बोलता है कि जिसका जिस भी वेरिएबल का मैंने न्यूमरिक डिजिट सेम किया है उसका अब साइन देखो, यहां पे दोनों का ही प्लस है। सो जब भी सेम साइन रहता है सो दोनों इक्वेशन को क्या कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट। सो अब हम लोग क्या लिखेंगे यहां पे, subtracting subtracting equation four and three, so we get. ठीक है गाइस, अब देखो क्या लिखा है, three x plus four y is equal to minus six, three x minus y is equal to nine. ठीक है, दोनों का साइन सेम है इसलिए हम लोग यहां पे क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। सब्ट्रैक्ट में क्या होता है गाइस, जो भी नीचे वाला इक्वेशन रहता है उसके सामने जो साइन रहता है उसका अपोजिट हो जाता है। प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस। अब three x plus three x solve नहीं करेंगे, अब क्या करेंगे, three x minus three x cut गया, four y minus four y नहीं सॉल्व करेंगे, four y plus y, so क्या आया five y, minus six plus nine solve नहीं करेंगे, minus six minus nine solve करेंगे, तो क्या आएगा माइनस फिफ्टीन। सो वाई का वैल्यू क्या आएगा minus fifteen by minus fifteen, so क्या आएगा गाइस यहां पे minus fifteen by five, so क्या आएगा गाइस यहां पे माइनस थ्री। क्या आया आंसर माइनस थ्री। सो यहां पे मेरा y का वैल्यू क्या आया गाइस माइनस थ्री। इसको मैंने मान लिया इक्वेशन नंबर फाइव। अब क्या करेंगे, putting equation five in original equation. हमेशा जो भी x और y का वैल्यू निकलता है उसको ओरिजिनल इक्वेशन में डालते हैं जो भी क्वेश्चन में दिया हो, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, putting equation five in equation one, ठीक है guys, putting equation five in equation one, ठीक है। यहां पे हम लोग क्या करेंगे, we get, हम लोग का y का वैल्यू क्या आया था गाइस माइनस थ्री, इसको ओरिजिनल इक्वेशन में डालेंगे, ठीक है। सो हम लोग का क्या था, सबसे पहला इक्वेशन क्या था गाइस, एकदम स्टार्टिंग वाला इक्वेशन, ठीक है, जो भी मान लो आपका क्वेश्चन में दिया हो, x by two plus two y by three is equal to minus one. यहां पे y का वैल्यू क्या आया था गाइस मेरा माइनस थ्री, जहां जहां y है वहां पे हम लोग माइनस थ्री डाल देंगे। So x by two plus two into minus three by three is equal to minus one. देखो ये थ्री और ये कटा आया माइनस वन, सो ये क्या था x by two minus minus two आया गाइस, ये क्या है माइनस वन, कोई भी दिक्कत, x बाई टू ये माइनस था उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, माइनस वन प्लस टू, कोई भी दिक्कत, ये क्या हो जाएगा x बाई टू, ये क्या हो जाएगा वन, और ये क्या हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा गाइस फिर, ठीक है। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा x is equal to two. So यहाँ पे x का वैल्यू क्या है गाइस आपका टू। सो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, therefore x is equal to two and y is equal to minus three. कोई भी दिक्कत गाइस। सो इसी के साथ हमारा elimination method हुआ खत्म। सो आपको हो सकता है गाइस समझ में आ गया हो। मैंने क्या सिखाया, हमेशा पहला स्टेप क्या होता है गाइस, हमेशा पहला स्टेप क्या होता है गाइस समझना, बहुत इजी तरीके से और बहुत अच्छे तरीके से बता रहा हूं। हमेशा पहला स्टेप क्या होता है गाइस, एकदम समझना, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। पहला स्टेप क्या है, हमेशा हमेशा टर्म को सेम करते हैं, उसका न्यूमरिक डिजिट सेम करते हैं, वेरिएबल का, वेरिएबल का न्यूमरिक डिजिट सेम करते हैं, साइन से लेना देना नहीं है। जब भी हम लोग न्यूमरिक डिजिट सेम कर लेते हैं उसके बाद उसका साइन देखते हैं जिसका हम लोग न्यूमरिक डिजिट सेम किए हैं जिस वेरिएबल का, अगर उसका, अगर उसका साइन अलग-अलग आता है सो दोनों इक्वेशन को हम लोग ऐड कर देते हैं, अगर एक जैसा आता है सो दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। सो इसी के गाइस, इसी के साथ हमारा elimination method हुआ खत्म। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो सो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलना। Thank you for watching my video guys, bye bye, see you all and take care.